आज हम बनाएंगे ये एकदम soft spongy chocolatey strawberry chocolate cake. इस केक को आज हम बिना एग्स और बिना ओवन घर की कढ़ाई में बनाएंगे। और इस केक में ना मैंने आज बहुत सारे ब्लंडर्स किए हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी ताकि आप ऐसी गलतियां ना करो। तो बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, फटाफट से इसे शुरू कर लेंगे। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले इसके लिए हम बनाएंगे अपना केक का बैटर। और इसके लिए ना मैंने आज अपनी बेसिक eggless chocolate cake की रेसिपी यूज़ की है, जिसके लिए बोल में डालना है एक चौथाई cup Oil, साथ में डालेंगे एक तिहाई cup दही और आधा cup प्लस दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये एकदम क्रीमी और एरी हो जाए। और फिर इस बोल के ऊपर एक छन्नी रख के इसमें डालेंगे एक cup मैदा। आप इस केक को गेहूं के आटे के साथ भी बना सकते हो। एक चौथाई cup Cocoa Powder, एक छोटा चम्मच Baking Powder, आधा छोटा चम्मच Baking Soda और थोड़ा सा नमक डाल के ना इन ड्राई Ingredients को छान लेंगे। और फिर इसे मिक्स करेंगे एक स्पैचुला के साथ। ड्राई Ingredients डालने के बाद ना हमेशा स्पैचुला से बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इस तरह से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेना है। तो बस इसे मिक्स करने के बाद अब इसमें दूध ऐड करेंगे, जिसके लिए मैंने आधा cup दूध लिया है। इसे थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है और इसका बैटर तैयार कर लेंगे। तो बस बैटर तैयार हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख रहे हो कि बिल्कुल रिबन जैसी फ्लोई रखनी है हमें। इस बैटर को अब हम डालेंगे मोल्ड में। और मोल्ड के लिए मैंने यहाँ पर ये छः इंच का एक मोल्ड लेकर इसको ग्रीस किया है Oil के साथ। फिर इसमें बटर पेपर लगाया। आप चाहो तो मोल्ड को मैदे से भी डस्ट कर सकते हो। तो बस इस मोल्ड में अब हम अपना ये बैटर डाल देंगे। तो मोल्ड को थोड़ा टैप करेंगे। और इसके बाद अब हम इसे बेक करेंगे, जिसके लिए मैं कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ। और इसके लिए ना कोई भी मोटे तले की कढ़ाई लेकर इसमें आपको नमक डालना है। फिर इसमें एक स्टैंड रख के इसे ऊपर से ढक दो और मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक अच्छे से गर्म कर लो। मैंने कढ़ाई को पहले से ही प्री हीट होने के लिए रख दिया था। कढ़ाई काफ़ी अच्छे से गर्म है, तो केयरफुली अब हम अपना ये मोल्ड इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर इसे बेक करेंगे तकरीबन पैंतीस से चालीस मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। अगर आप इसे अवन में बेक कर रहे हो तो आपको इसे प्री हीटेड अवन में एक सौ अस्सी डिग्री पर बेक करना है तकरीबन पैंतीस से चालीस मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक क्लियर आ जाएगी। तो इस केक को रखे मुझे पूरे पैंतीस मिनट हुए हैं। अब हम इसे एक बार चेक करेंगे। तो आप देख रहे हो कि केक के ऊपर काफ़ी सारे क्रैक्स आ गए हैं। ये बिल्कुल नॉर्मल है और इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। मेरे केस में जो रीज़न है वो ये कि जो कढ़ाई मैंने यूज़ की ना, ये काफ़ी डीप थी। अगर ब्रॉड वाली कढ़ाई हम यूज़ करेंगे तो उसमें इस तरह से क्रैक्स नहीं आएंगे। तो आप कोशिश करके ब्रॉड कढ़ाई यूज़ करिएगा। बट केक अच्छे से बेक हो गया है क्योंकि टूथपिक बिल्कुल क्लियर आ रही थी। तो अब हम अपने इस मोल्ड को निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे और किसी कपड़े से ढक के इस केक को एक साइड पर रख दीजिए ताकि ये पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए। आ इतनी देर में हम अपने इस केक की आइसिंग यानी कि क्रीम की तैयारी कर लेंगे, जिसके लिए एक cup क्रीम ली है मैंने और मैं non dairy whipping cream use करती हूँ। आप इसकी जगह कोई भी और क्रीम ले सकते हो। बस मेक श्योर कि उसमें जो फैट कंटेंट है ना वो थर्टी परसेंट हो ताकि आप उसे अच्छे से विप कर सको। तो इस क्रीम में अब हम डालेंगे एक चौथाई cup Cocoa Powder और एक चौथाई cup पिसी हुई चीनी।
इन सारी चीज़ों को ना हम पहले मैनुअली क्रीम में थोड़ा मिक्स कर लेंगे ताकि अगर हम एकदम से विस्कर को ऑन करें तो ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स इधर उधर उड़े नहीं। तो बस मिक्स करने के बाद अब हम इसे विप करेंगे और तब तक विप करना है जब तक क्रीम में अच्छे से स्टिफ पीक्स बननी शुरू हो जाएंगी। तो थोड़ी देर में आप देख रहे हो कि क्रीम में स्टिफ पीक्स बनने लग गई हैं। एक बार बोल को उल्टा करके चेक कर लो, अगर क्रीम इस तरह से गिर नहीं रही इसका मतलब है कि ये अच्छे से विप हो गई है। तो इस क्रीम को हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे जब तक हम इसे यूज़ नहीं करेंगे। आ, इसके बाद अब हम अपनी स्ट्रॉबेरीज़ को तैयार करेंगे। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पर ये 200 ग्राम स्ट्रॉबेरीज़ ली हैं, इसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो इसमें अब हम डालेंगे दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी डालने से ना स्ट्रॉबेरीज़ अपना जूस रिलीज़ कर देंगे और ये एक्स्ट्रा जूसी, थोड़ी सॉफ्ट और थोड़ी सी मीठी हो जाएंगी। अच्छा, इस तरह से चीनी डाल के इसे तैयार करने की बजाय आप चाहो तो इसका कॉम्पोट भी बना सकते हो, जो मैंने ऑलरेडी अपने एक पहले strawberry cake रेसिपी में शेयर किया था। तो चाहो तो स्ट्रॉबेरीज़ कॉम्पोट बना के वैसे यूज़ कर सकते हो। तो इन स्ट्रॉबेरीज़ को अब हम एक साइड पर रखेंगे और इसके बाद चलेंगे Cake की तरफ। तो ये Cake अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे डीमोल्ड कर लेना है। तो सबसे पहले एक बार चाकू से साइड्स को अलग कर लेंगे और फिर इसे किसी भी बोर्ड या प्लेट के ऊपर निकालो तो ये बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा। तो बस हमारा ये बेसिक एगलेस स्पॉन्ज Cake तैयार हो गया है। अच्छा, इस तरह से दही के साथ chocolate cake बनाने की बजाय और भी बहुत सारी ऑप्शंस हैं जिससे आप अपना chocolate cake बना सकते हो। जैसे कि चाहो तो आप इसमें एग्स यूज़ कर सकते हो या फिर Milk विनेगर मिक्सचर यानी कि बटर Milk या फिर कंडेंस Milk से भी Cake बना सकते हो। और ये सारे के सारे Cake मैंने ऑलरेडी शेयर किए हैं आपके साथ, जिनकी रेसिपीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है हर एक Cake की। आप वहाँ से उसे चेक कर सकते हो, जो भी ऑप्शन आपको पसंद आए उसके साथ आप अपना ये chocolate cake बना सकते हो। तो इस Cake को ना अब हम लेयर्स में कट कर रहे हैं। तो सबसे पहले ऊपर का ये जो अनइवन पार्ट था, जो क्रैक्ड वाला, वो निकाल दिया मैंने। आप उसे वैसे ही खा सकते हो, Cake तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। आ, इसके बाद ना इस Cake को मैं तीन लेयर्स में कट कर रही हूँ, जिसके लिए मैं हमेशा साइड पे पहले दो कट्स लगा लेती हूँ ताकि एक बाउंड्री जैसा बन जाए। और फिर एक एक कट में थ्रेड डाल देंगे इस तरह से। और इस थ्रेड को जब आप धीरे धीरे अपनी तरफ खींचोगे ना तो ये Cake बहुत आसानी से लेयर में कट जाएगा। तो चाहो तो इस तरह से कट कर लो, नहीं तो आप सीधा नाइफ से कट कर सकते हो, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगे। तो बस ये Cake की तीनों लेयर्स आ गई हैं हमारे पास। अब हम इसे असेंबल करेंगे। तो कोई भी फ्लैट सरफेस के ऊपर सबसे पहले थोड़ी सी क्रीम लगाएंगे बेस के ऊपर ताकि Cake हमारा इसके ऊपर स्टेबल रहे। तो अब हम सबसे पहले अपने Cake की पहली लेयर रखेंगे और इसे हम मॉइस्ट करेंगे शुगर सिरप के साथ। शुगर सिरप बनाने के लिए आधा कप गर्म पानी में एक बड़ा चम्मच चीनी को मैंने घुलने तक मिक्स किया। जब चीनी अच्छे से घुल गई तो हमारा शुगर सिरप तैयार हो गया। और फिर ये शुगर सिरप पूरा अच्छे से ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर जब आ गया तब हम इसे Cake के ऊपर यूज़ कर रहे हैं। तो इसे अच्छे से मॉइस्ट करने के बाद अब इसके ऊपर लगा देंगे क्रीम की एक लेयर। और मैं हमेशा पाइपिंग बैग से क्रीम लगाती हूँ, मुझे ऐसे कंफर्टेबल लगता है। आप चाहो तो डायरेक्ट लगा सकते हो।
तो इसे थोड़ा स्मूथ करेंगे। आ इसके बाद अब हम इसके ऊपर ना एक स्ट्रॉबेरीज़ की लेयर देंगे, बट उससे पहले क्रीम के साथ ना हम साइड्स पर इस तरह से एक बाउंड्री बना लेंगे। आ इसके बाद स्ट्रॉबेरीज़ लगाएंगे। तो ये जो स्ट्रॉबेरीज़ हमने एक साइड पर रखी थी चीनी डाल के, अब आप देख रहे हो कि इसने अच्छे से जूस को रिलीज़ कर दिया है। वैसे आप चाहो तो इस जूस को अलग करके फिर स्ट्रॉबेरीज़ को यूज़ कर सकते हो, बट मुझे ना अपना केक हल्का सा जूसी पसंद है तो मैं साथ साथ में ना थोड़ा थोड़ा सा जूस भी ऐड कर देती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, बस हल्का हल्का सा। तो टोटल क्वांटिटी में से ना मैंने आधी स्ट्रॉबेरीज इस लेयर में यूज़ कर ली हैं। तो बस इसकी एक लेयर देने के बाद अब इसके ऊपर जाएगी केक की सेकेंड लेयर, हल्का सा प्रेस करेंगे। आ इसके बाद इसे ऊपर से मॉइस्ट करने से पहले ना जो साइड की एक्स्ट्रा क्रीम है इसे मैं थोड़ा स्मूथ कर रही हूँ। इसके बाद अब हम इसे भी मॉइस्ट करेंगे। तो बिल्कुल सेम स्टेप्स हैं जैसे हमने पहली लेयर के साथ किया। तो पहले अच्छे से शुगर सिरप से मॉइस्ट कर लेना है, फिर इसके ऊपर क्रीम लगाएंगे, इसे स्मूथ करेंगे और फिर इसके ऊपर एक बाउंड्री बना लेंगे क्रीम के साथ। इसके सेंटर में अब हम रख देंगे अपनी ये स्ट्रॉबेरीज़। तो जितनी भी स्ट्रॉबेरीज़ मेरे पास बच गई हैं वो मैं सारी इस लेयर में डाल रही हूँ। इसके बाद अब हम इसके ऊपर रखेंगे केक की थर्ड यानी कि फाइनल लेयर। और केक का जो हमेशा बॉटम पार्ट होता है ना, मैं उसको उल्टा करके यूज़ करती हूँ ताकि ऊपर से हमें एक फ्लैट टॉप मिले। तो बस इसे भी हल्का सा पहले क्रीम को साइड से स्मूथ कर लेंगे और फिर इस केक की लेयर को मॉइस्ट करेंगे, फिर इसके ऊपर क्रीम लगाएंगे और सारी साइड पे अब की बार क्रीम लगा देनी है और सारे केक को क्रीम से कवर कर लेंगे। तो केक की थोड़ी सी फिनिशिंग कर लेंगे। आ इसके बाद ना अब इसके साइड पे मैं एक पैटर्न बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ ये केक कोम ली है। तो इसके साथ हम इसके साइड पर इस तरह से पैटर्न बना लेंगे। आ इसके बाद अब इस केक को दस पंद्रह मिनट के लिए एक बार फ्रिज में रख देंगे ताकि ये आइसिंग थोड़ी सी सेट हो जाए और फिर हम अपना अगला स्टेप करेंगे। तो बस दस पंद्रह मिनट तक इसे फ्रिज में रखने के बाद अब हम इसकी फाइनल गार्निशिंग करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये chocolate ganache यूज़ किया है। अच्छा, गनाश के साथ ना मैंने सोचा ये था कि पहले इस तरह से साइड्स पर ड्रिप बनाएंगे और ऊपर का जो सरफेस है ना उसे पूरा गनाश से कवर करेंगे, बट मेरे एक ब्लंडर की वजह से ये नहीं हो पाया। एक्चुअली हुआ क्या कि गनाश की जो क्वांटिटी मेरे पास रखी थी ना वो थोड़ी थी और मुझे लगा कि नया गनाश अब कौन ही बनाएगा, तो मैंने थोड़ी सी क्रीम इसमें ऐड की और इसको मेल्ट कर दिया और गलती से वो क्रीम थोड़ी सी ज़्यादा हो गई, जिस वजह से गनाश बहुत ही ज़्यादा लिक्विड ही था और उससे ना ये ड्रिप जो इफ़ेक्ट है ये बिल्कुल अच्छा नहीं आया, मुझे बिल्कुल भी सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही थी इसको देख के। तो मैंने क्या किया कि पहले पूरे केक को वैसे ही किया जैसे मैं चाह रही थी, बट एंड में जब मुझे लगा कि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, तब मैंने क्या किया कि थोड़ा थोड़ा और गनाश डाला इसके साइड्स पर और अब एक केक स्क्रेपर या फिर इस तरह से कोई कार्ड ले लो और इसको पूरे इस तरह से ना थोड़ा प्लेन कर दिया ताकि सारी बाहर की सरफेस भी गनाश से कवर हो जाए। ये end minute last moment changes थी, प्लान कुछ और था बट करना कुछ और पड़ा। बट हाँ, अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो जाए तो आप अपनी मिस्टेक्स को इस तरह से कवर कर सकते हो। अच्छा, वैसे आपके साथ ऐसी कोई लास्ट मिनट चेंजेस या ब्लंडर्स हुए हैं? अगर हाँ तो मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। तो बस केक तैयार हो गया है। अब इसे आधे पौने घंटे के लिए एक बार फिर से फ्रिज में रख देंगे ताकि गनाश सेट हो जाए और फिर फाइनल गार्निशिंग करेंगे। तो फाइनल गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ी सी स्ट्रॉबेरीज यूज़ कर रही हूँ। आप जैसे चाहो अपने केक को गार्निश कर सकते हो।
तो बस फाइनली तैयार हो गया है हमारा ये chocolate strawberry cake इतनी सारी ब्लंडर्स और मिस्टेक्स के बाद। बट फाइनली केक तैयार हो गया है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, स्पॉन्जी और एकदम मॉइस्ट बना है और देखने में भी एकदम प्रोफेशनल लग रहा है ये। तो आप भी ट्राई करिए इस केक की रेसिपी को, मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।